नमस्कार दोस्तों, REET अध्यापक सीधी भर्ती परीक्षा लेवल प्रथम व द्वितीय के लिए हम देख रहे थे सामान्य ज्ञान का पोर्टल, राजस्थान सामान्य ज्ञान, जिसके अंदर हमारी क्लास नंबर 11 हुई थी, वो हुई थी, हुई थी राजस्थान के प्रमुख नगर व स्थल। बहुत बड़ा टॉपिक है और आज हम जो देखेंगे इसका भाग टू देखने वाले हैं। जिले के अनुसार जो स्थल है, जो नगर है, उनके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। सबसे महत्वपूर्ण सूचना, जो भी साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राजस्थान जीके के कंप्लीट नोट्स जो यहाँ पे क्लास होती है, ये notes Kuchaman online classes app के स्टोर में जाइए, वहां पर आपको मिल जाएंगे। अभी समय है आपके पास। सभी साथियों से यही कहना चाहता हूं कि राजस्थान जीके सिर्फ ये नोट्स है, ये काफी है आपके लिए दोस्तों। तो वो नोट्स है, वो आराम से पढ़िए, अच्छी तरह आपको हर एक नोट्स वहां पर मिल जाएगा दोस्तों। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जो हमने पहले देख लिया उससे आगे का पार्ट आज देखेंगे, एक पार्ट और तीन पार्ट टू के अंदर कंप्लीट जो प्रमुख नगर व स्थल है उनके बारे में हम देखेंगे। आज हमारे जो जिला आ रहा है वो आ रहा है जयपुर जिला दोस्तों। हनुमानगढ़ जिला हमने लास्ट वीडियो में एंड में देखा था, उसके बाद है जयपुर जिला दोस्तों। देखिए, जयपुर शहर का पूर्व नाम जयनगर था दोस्तों। जयपुर शहर का पूर्व नाम क्या था? जयनगर। जयपुर नगर प्रख्यात बंगाली वास्तुशिल्प वास्तुशिल्पी विद्याधर भट्टाचार्य के निर्देशन में करवाया गया। जो जयपुर नगर है ये बसाया गया है, वो किसकी देखरेख में? विद्याधर भट्टाचार्य, ये शिल्पी था दोस्तों। अब देखिए जयपुर के अंदर क्या-क्या स्थल और है यहां पर जयपुर जिले में। सबसे पहले आ रहा है हवा महल। बाहर की तरफ से भगवान कृष्ण के मुकुट जैसा दिखाई देने वाला यह महल अनूठा है दोस्तों। सन सत्रह सौ निन्यानवे में महाराजा सवाई प्रताप सिंह द्वारा बनवाया गया। यह महल कितना है? पांच मंजिला है दोस्तों। और इसकी डिजाइन वास्तुकार कौन थे? लालचंद उस्ता द्वारा तैयार की गई थी दोस्तों। इसके बाद आता है आमेर महल दोस्तों। आमेरगढ़ जयपुर से 11 किलोमीटर की दूरी पर कच्छाओं की पुरानी राजधानी आमेर अपने किले तथा स्थापत्य के लिए पर्यटकों का मुख्य आकर्षण केंद्र है। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल आमेर महल ऊंची पहाड़ी पर स्थित है। हवा महल, उसके बाद आमेर महल। आगे हम बात करते हैं तो आता है जंतर मंतर जयपुर के अंदर। जयपुर के संस्थापक महाराजा सवाई जयसिंह द्वारा महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा बनवाई गई पांच खगोलीय वेधशालाओं में सबसे विशाल है जो जयपुर की वेधशाला है। जयपुर की यह वेधशाला जिसे जंतर मंतर के नाम से जाना जाता है, ये यूनेस्को के द्वारा इसे विश्व धरोहर सूची में शामिल भी किया गया है दोस्तों। हवा महल, आमेर महल और जंतर मंतर। आगे आता है जयगढ़ दुर्ग, जयगढ़ फोर्ट दोस्तों। सन 1726 में महाराजा जयसिंह द्वितीय द्वारा यह किला आमेर की सुरक्षा के लिए बनवाया गया था और इसमें विश्व की सबसे बड़ी तोप जयबाण रखी गई है दोस्तों। आगे आता है हमारा नाहरगढ़ किला दोस्तों। अंधेरी रात में तारों की छांव में नाहरगढ़ किले से जयपुर शहर का विंगम अभूतपूर्व तथा मदमस्त नजारा सारी दुनिया में और कहीं नहीं आता है दोस्तों। कोई सी भी शहर में जाएंगे, नाहरगढ़ से जैसा जयपुर दिखाई देता है वैसा कोई सा भी शहर, किसी भी शहर में आप चले जाओ, वहां के पास के पहाड़ी पे चले जाओ, आपको ऐसा दृश्य कहीं पर देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। सन 1734 में महाराजा जयसिंह के शासनकाल के दौरान इस किले का निर्माण है जो करवाया गया था दोस्तों। आगे देखिए जयपुर के अंदर क्या है, अल्बर्ट हॉल है जयपुर में, सेंट्रल म्यूजियम। सन अठारह में प्रिंस ऑफ वेल्स ने इसकी आधारशिला रखी थी और इसका नाम लंदन के अल्बर्ट संग्रहालय के नाम पर अल्बर्ट हॉल रखा गया दोस्तों। इसके बाद है गलताजी। गलताजी जयपुर का एक प्राचीन तीर्थ स्थान है, धर्म धर्म से जुड़ा हुआ स्थान है। ये गालव ऋषि की तपोस्थली भी गलताजी को माना जाता है दोस्तों। आगे आते हैं ईसरलाट यानी सरगासूली, ये भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो जयपुर शहर में बनी हुई है। शहर के बीचों बीच साठ फीट ऊंची भव्य मीनार ईसरलाट को स्वर्ग बेदी मीनार या सरगासूली के नाम से जाना जाता है। इसका निर्माण करवाया था राजा ईश्वरी सिंह ने। राजा ईश्वरी सिंह ने सत्रह ईस्वी में इस मीनार का एक शानदार जीत की स्मृति में बनवाया था दोस्तों। आगे आता है, आगे आता है सांगानेर कस्बा है दोस्तों, जयपुर के पास भी है, शहर है ये। जयपुर के दक्षिण में जयपुर के दक्षिण में निकटवर्ती कस्बा है, जहां ग्यारहवीं सदी में संघी जी के जैन मंदिर प्रसिद्ध है दोस्तों। इसका प्राचीन नाम संग्रामपुरा है और इसमें कच्छावा राजकुमार सांगा ने बसाया था, सांगानेर को सांगा ने बसाया था दोस्तों। इसके आगे आता है रामबाग दोस्तों, इसे केसर बड़ारण का बाग भी कहा जाता है, केसर बड़ारण का बाग, जो 1836 ईस्वी में महाराजा सवाई राम सिंह द्वितीय के समय बनाया गया था दोस्तों। आगे आता है माझी का बाग। सवाई जयसिंह द्वितीय की सिसोदिया रानी के लिए सत्रह ईस्वी में निर्मित सुरम्य उद्यान, जो महाराजा माधो सिंह की मां के निवास के कारण माझी का बाग कहलाया। वर्तमान में यह राजमहल पैलेस होटल के रूप में जाना जाता है दोस्तों। ये थे जयपुर जिले के प्रमुख स्थल, प्रमुख नगर दोस्तों। आगे हम बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा जो जिला आता है वो आता है जैसलमेर जिला दोस्तों।
रावल जैसल द्वारा जैसलमेर की, जैसलमेर जो किला उसकी नींव 12 जुलाई 1155 ईस्वी को रखी गई। वह जैसलमेर शहर बसाकर उसने अपनी राजधानी जैसलमेर स्थानांतरित की दोस्तों। समझ गए? अब देखिए जैसलमेर में क्या क्या है। सबसे पहले जैसलमेर में आता है जैसलमेर का किला। ये किला वर्ल्ड हेरिटेज साइट पर है दोस्तों। सूरज की रोशनी जब इस किले पर पड़ती है तो ये पीले बलुआ पत्थर के से बना होने के कारण सोने जैसा चमकता है, इसलिए इसे सोनार किला या गोल्डन फोर्ट के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। इसके बाद जैसलमेर जिले में है डेजर्ट नेशनल पार्क दोस्तों। ये पार्क थार रेगिस्तान के विभिन्न वन्य जीवों का सबसे महत्वपूर्ण आवास है। इसके अंदर लुप्तप्राय ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जो दुनिया का सबसे बड़ी उड़ान भरने वाला पक्षियों में से एक माना जाता है, उसे भी यहीं पर देखा जा सकता है। कगार लुप्त के स्थान पर आ रहा है ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, लेकिन डेजर्ट नेशनल पार्क जैसलमेर में आपको देखने को ये मिल जाएगा। अगला है पटवू की हवेली दोस्तों। इस हवेली के अंदर पांच हवेलियां हैं, जो कि गुमान चंद पटवा ने अपने पांच बेटों के लिए 1805 ईस्वी में बनवाई थी। जैसलमेर में सबसे बड़ी तथा सबसे खूबसूरत नक्काशीदार ये पांच मंजिला संरचना एक संकरी गली में गर्व से वर्तमान में भी खड़ी है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं जैसलमेर में तो आता है बड़ा बाग दोस्तों। ये एक विशाल उद्यान है जो भाटी राजाओं की स्मृतियों को समेटे हुए है, बड़ा बाग दोस्तों। आगे जेत बांध। रावल जेत सिंह तृतीय ने यहाँ दो पहाड़ों के बीच एक बांध का निर्माण भी करवाया जाना प्रारंभ किया था, जिसका नाम जेत बांध रखा गया था। देखिए जेत सिंह ने इसका निर्माण प्रारंभ किया, इस वजह से जेत बांध इसको कहा जाता है। जेत बांध बिना चूने गारे का बना हुआ प्राचीन प्रस्तर बांध है, जो आज भी जल संग्रहण के अंदर काम में लिया जाता है दोस्तों। इसके बाद नगर आता है लोधरवा दोस्तों, प्राचीन राजधानी भाटी राजवंश की। यह जैसलमेर की स्थापना से पूर्व जैसलमेर के भाटी राजाओं की राजधानी था और लोधरवा की मूमल महेंद्र की जो दंत कथाएं हैं वो क्या है, प्रसिद्ध है दोस्तों। आगे आता है हमारे जैसलमेर के अंदर, वो आता है अमर सागर दोस्तों। जैसलमेर के अमर सागर तालाब व बांध का निर्माण महारावल अमर सिंह ने सन सोलह ईस्वी में प्रारंभ करवाया था। इसकी प्रतिष्ठा सन सोलह ईस्वी में करवाई गई। इसके पास ही अमर बाग स्थित है। देखिए अमर सागर तालाब भी है, बांध भी है और यहाँ पर अमर बाग भी बनाया गया है दोस्तों। आगे आता है गड़सीसर सरोवर दोस्तों। जैसलमेर में इस सरोवर का निर्माण राव गढ़सी राव गढ़सी के शासनकाल में करवाया गया और जैसलमेर स्थित आकल वुड फॉसिल पार्क में प्राचीन जीवाश्म रखे हुए हैं दोस्तों। यह था जैसलमेर जिला, प्रमुख स्थल, प्रमुख नगर।
आगे हमारा अगला जिला आता है जालोर जिला दोस्तों। देखिए जालोर के बारे में, स्वर्णगिरी पहाड़ी के पूर्वी भाग में स्थित महर्षि जाबाली की तपोभूमि जालोर स्वर्ण स्वर्ण नगरी के नाम से प्रसिद्ध को जाबालीपुर या जालहुर कहा जाता था। वर्तमान में जालोर कहते हैं। जालोर से पहले इसका नाम जाबालीपुर या जालहुर था दोस्तों। इतिहासकार डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार प्रतिहार नरेश नागभट प्रथम ने जालोर को अपनी राजधानी भी बनाया था दोस्तों। अब देखिए जालोर के अंदर क्या क्या स्थल और नगर है उनके बारे में। सबसे पहले आता है जालोर का किला। यहाँ के सबसे प्रतापी शासक कान्हड़देव सोनगरा हुए थे जालोर किले के, जिन्होंने दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के कई बार दांत खट्टे भी किए थे दोस्तों। इनके अलावा नगर है भीनमाल। महाकवि माघ भीनमाल के निवासी थे। तो चीनी यात्री ह्वेनसांग ने भीनमाल की क्या की थी? यात्रा की थी दोस्तों। आगे आता है तोपखाना दोस्तों। आपके जालोर में क्या है? तोपखाना है। अब देखिए तोपखाना के बारे में। परमार राजा भोज संस्कृत साहित्य का विद्वान था। परमार राजा भोज किसका था? संस्कृत साहित्य का विद्वान था। उसने अपनी राजधानी दारानगरी व जालोर में संस्कृत पाठशाला स्थापित की, दारानगरी और जालोर के अंदर। ये पाठशालाएँ मुस्लिम शासन के दौरान मस्जिदों में परिवर्तित कर दी गई। जिस प्रकार ढाई दिन का झोंपड़ा संस्कृत पाठशाला थी ना, विग्रहराज चतुर्थ के समय, उसको बाद में मस्जिद बना दिया गया। उसी प्रकार जो ये पाठशाला है इनको क्या बना दिया गया बाद में? क्या बना दिया गया दोस्तों? मस्जिद में। धारा की ये पाठशाला कमल मोला व जालोर की पाठशाला तोपखाना मस्जिद के नाम से जानी जाती है वर्तमान के अंदर दोस्तों। आगे देखिए और क्या क्या है जालोर में। कोट का स्थान दुर्ग है यहाँ पे। ये जालोर ज़िले के भीनमाल कस्बे के पास स्थित है और इसे नाथू का दुर्ग भी कहा जाता है। कोट का स्थान दुर्ग को नाथू का दुर्ग भी कहा जाता है दोस्तों। एलाना, ये एक पुरातात्विक स्थल है जहां ताम्रयुगीन अवशेष प्राप्त, यानी एक सभ्यता है एलाना दोस्तों। ये ये हो गया आपका जालोर जिला और जालोर के प्रमुख स्थल नगर दोस्तों। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला जिला आता है झालावाड़ जिला दोस्तों। देखिए झालावाड़ जिला घंटियों वाला शहर। झालावाड़ रियासत का निर्माण अंग्रेजों द्वारा कोटा के मुख्य प्रशासक जाला जालिम सिंह के पोतर महारावल जाला मदन सिंह के, के लिए सन 1838 ईस्वी में कोटा रियासत से पृथक करके किया गया था दोस्तों। जाला जालम सिंह कोटा का प्रमुख प्रशासक था, उसके पोते के लिए इस नगर की स्थापना की गई थी दोस्तों।
अच्छा क्वेश्चन बन सकता है एग्ज़ाम के अंदर ये, याद रखना आपको। जालिम सिंह ने नहीं किए, मदन सिंह को याद रखना है यहाँ पे। इसकी राजधानी झालरापाटन बनाई गई थी दोस्तों। झालावाड़ नगर की स्थापना कोटा राज्य के फौजदार व प्रशासक जाला जालिम सिंह द्वारा सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में की गई थी। उस समय इसका नाम उमेदपुरा की छावनी था। झालावाड़ का नाम उमेदपुरा की छावनी था दोस्तों। अब देखिए झालावाड़ जो जिला है, इसके अंदर क्या क्या चीजें जो हमें देखने लायक है। पहला है गागरोन का किला, जो जलदुर्ग है। आहू है कालीसिंध नामक नदियों से गिरे इस किले की भव्य सुंदरता अनुपम है दोस्तों। किले के बाहर सूफी संत मीठे शाह के मकबरे पर मुहर्रम के महीने में वार्षिक मेले का आयोजन होता है। ये क्वेश्चन आया था कि मीठे शाह का जो मकबरा है वो किस किले के बाहर बना हुआ है? गागरोन किले के बाहर। गागरोन किले का निर्माण बीजल देव ने बारहवीं सदी में करवाया था। गागरोन किले का निर्माण बीजल देव ने बारहवीं सदी के अंदर करवाया था दोस्तों। आगे देखिए, झालावाड़ में है भवानी नाट्यशाला दोस्तों। इसका निर्माण 1921 में हुआ था। भवानी नाट्यशाला का निर्माण 1921 के अंदर। यहाँ शेक्सपियर के लिखे नाटक यहाँ खेले जाते थे और विदेशी पर्यटक इसे देखने में बड़ी रुचि है वो रखते हैं दोस्तों। इसके अलावा झालावाड़ के अंदर है बौद्ध गुफाएँ तथा स्तूप। झालावाड़ में सबसे प्रसिद्ध कोलवी गांव, ये क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए इंपॉर्टेंट। कोलवी गांव की जो प्राचीन बौद्ध गुफाएँ हैं वो प्रसिद्ध है दोस्तों। और गुफाओं में सबसे प्रभावशाली है बौद्ध की विशाल प्रतिमा, बुद्ध की जो विशाल प्रतिमा तथा उत्कीर्ण स्तूप संरचना। बौद्ध गुफाएँ व स्तूप कहां पर? कोलवी गांव झालावाड़ के अंदर। अब बचता Jhalrapatan, city of bells यानी घंटियों का शहर के नाम से प्रसिद्ध है। सन सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में कोटा राज्य के सेनापति जालिम सिंह ने चंद्रावती नगर के ध्वंसावशेष पर झालरापाटन नगर की स्थापना की और यह चंद्रभागा नदी के तट पर झालरापाटन स्थित है दोस्तों। यह हो गया आपका झालावाड़ दोस्तों। झालावाड़ से जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं तो हमारा अगला जिला आता है झुंझुनू जिला दोस्तों। देखिए झुंझुनू, इस क्षेत्र में एक हजार पैंतालीस ईस्वी के लगभग चौहान शासक सिद्धराज का शासन था दोस्तों। फिरोज खां तुगलक के बाद सन चौदह सौ पचास ईस्वी के लगभग कायम खां के पुत्र थे मोहम्मद खां ने चौहानों को हराकर झुंझुनू में अपना राज कायम किया। झुंझुनू को यह नाम झुंझा जाट, झुंझा जाट या झुंझार सिंह नेहरा की स्मृति के रूप में दिया गया है। झुंझा जाट के नाम पर झुंझुनू का नाम है जो पड़ा है दोस्तों। अब देखिए झुंझुनू के अंदर क्या क्या है। पहला आता है मंडावा। मंडावा प्राचीन समय में मध्य पूर्व तथा चीन के मध्य प्राचीन व्यापारिक मार्ग का एक मुख्य केंद्र था। यहां से सामान का आदान प्रदान मंडावा से किया जाता था दोस्तों। इसके अलावा है खेतड़ी महल झुंझुनू में। झुंझुनू का खेतड़ी महल कला तथा वास्तु संरचना के सर्वोत्कृष्ट उदाहरणों में से एक है दोस्तों। इसे झुंझुनू के हवा महल के रूप में सी में भी जाना जाता है। झुंझुनू का हवा महल सीधा आ जाए तो आपको करना है खेतड़ी के महल दोस्तों। 1770 ईस्वी में इस महल का क्या हुआ था निर्माण। खेतड़ी महल का निर्माण 1770 ईस्वी के अंदर हुआ था दोस्तों। आगे आता है नवलगढ़ शहर है ये एक। झुंझुनू तथा सीकर के बीच स्थित नवलगढ़ अपनी सुंदर हवेलियों के लिए क्या है, प्रसिद्ध है। कौन कौन सी हवेली है जो हमने कला संस्कृति के अंदर पढ़ लिया है दोस्तों। बिरला म्यूजियम है पिलानी के अंदर, पिलानी भी है झुंझुनू में। ये म्यूजियम भारत के प्रसिद्ध म्यूजियम में अपना स्थान रखता है। बिरला म्यूजियम झुंझुनू के अंदर स्थित है दोस्तों। आगे देखिए, आगे है पंचवटी, यह भी कहां पर है, पिलानी में। रामायण व अन्य मूर्तियों से तैयार ये पंचवटी आकर्षित करती है दोस्तों। लोहारगल, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। लोहारगल ये मालकेतु पर्वत पर स्थित है और यहाँ की 24 कोस की परिक्रमा प्रसिद्ध है तथा यहाँ भाद्रपद अमावस्या को मेला भी भरता है लोहारगल के अंदर। ये जगह इंपॉर्टेंट है, झुंझुनू में है दोस्तों। ये किरोड़ी, यहाँ उदयपुर वाटी के दानवीर शासक टोडरमल एवं वित्त मंत्री मुनशाह के स्मारक है। यहाँ केवड़े के दुर्लभ वृक्ष भी उपलब्ध है किरोड़ी गांव के अंदर दोस्तों। अब बचता है महनसर, ये भी एक कस्बा है। पोदारू की सोने की दुकान यानी सोने चांदी की हवेली जिस पर भित्ति चित्रों में स्वर्णिम पॉलिश की गई है एवं श्री राम एवं एवं श्री कृष्ण की लीलाओं का नयन प्रिय चित्रण किया गया है। इसके लिए महनसर क्या है, प्रसिद्ध है दोस्तों। तो यह था आपका झुंझुनू जिला दोस्तों, जिसके बारे में हमने संपूर्ण जानकारी यहां पर ले ली। इतना बहुत है आपके लिए दोस्तों। अगले जिले की ओर बढ़े तो आता है सीकर जिला दोस्तों। सीकर जिले के बारे में देखिए, सरदानाथ जी का आश्रम लक्ष्मणगढ़ के अंदर है। यह आश्रम नाथ संप्रदाय का एक प्रमुख के अंदर है दोस्तों। सरदारनाथ जी का आश्रम सीकर के लक्ष्मणगढ़ के अंदर है दोस्तों और नाथ संप्रदाय का प्रमुख के अंदर है। इसके अलावा सीकर में है लक्ष्मणगढ़ का किला। पूरे विश्व में यह स्थापत्य कला का अनूठा उदाहरण है जो कि यहाँ बिखरी चट्टानों के टुकड़ों को संजोग कर बनाया गया है। चट्टानों के टुकड़ों को जोड़ जोड़ कर इस किले का, लक्ष्मणगढ़ के किले का निर्माण किया गया है दोस्तों।
सीकर में है फतेहपुर दोस्तों। फतेहपुर शहर कायमखानी नवाब फतेह मोहम्मद की ने 1508 ईस्वी में स्थापित किया था। उन्होंने 1516 में फतेहपुर के किले का भी निर्माण करवाया दोस्तों। अब बस्ती है गणेश्वर सभ्यता जो सीकर में है। कांतली नदी के किनारे नीम का थाना सीकर में ताम्र युगीन गणेश्वर सभ्यता स्थित है, जिसे ताम्र संस्कृति की जननी के नाम से भी हम जानते हैं। कोटपुतली में ही है, सॉरी नीम का थाना में, कोटपुतली में क्या, नीम का थाना में है दोस्तों, कोटपुतली जयपुर में आ जाएगी। ये हो गया हमारा सीकर जिला। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जिला आता है चूरू जिला दोस्तों। ऐसी मान्यता है कि चूरू को चूहरू नाम के एक जाट ने 1620 ईस्वी के आसपास बसाया था। कहा जाता है कि चूरू का किला मालदे नामक व्यक्ति के उत्तराधिकारी खुशहाल सिंह ने सत्रह ईस्वी में बनाया था दोस्तों। चूरू का किला, वही किला चांदी के गोले दागी गई थी, समझे। अब देखिए चूरू की हम बात करते हैं तो चूरू के अंदर क्या क्या है वो देख लेते हैं। सबसे पहले आता है मालजी का कमरा चूरू के अंदर। इसका निर्माण सर 1925 ईस्वी में सेठ मालचंद कोठारी ने करवाया था दोस्तों। चूरू में ताल छापर अभ्यारण्य आपका। ताल छापर में उछलते कूदते हुए अटकेलियां करते छोटे छोटे मृग सावक यानी हिरण के बच्चे पर्यटकों का मन मोह लेते हैं। काले हिरण की ये क्या है सेंचुरी छापर गांव में, छापर गांव है चूरू में, वहां पर है ये सेंचुरी ताल छापर अभ्यारण्य। ताल छापर, छापर आ रहा है छापर गांव में, जहां पर आपको काले हिरण देखने को मिलेंगे। दूधवा खारा किसान आंदोलन वाला दूधवा खारा चूरू, यहाँ 1944 ईस्वी में हनुमान सिंह के नेतृत्व में किसान आंदोलन हुआ था दोस्तों, हनुमानगढ़ के अंतर्गत। आगे बढ़िए, आगे आता है धर्म स्तूप दोस्तों। देखिए धर्म स्तूप है चूरू में, लाल पत्थर से निर्मित होने के कारण इसे लाल घंटाघर भी कहते हैं। चूरू का धर्म स्तूप लाल घंटाघर लाल पत्थर से बना हुआ है दोस्तों। इस स्तूप पर सभी धर्मों के देवी देवताओं की मूर्तियां लगी है, जिस कारण इसे धर्म स्तूप कहते हैं। और यह 26 जनवरी 1930 को तिरंगा फहराया गया था दोस्तों। आगे आता है सेठानी का जोहड़ा। इसका निर्माण भगवान दास बागला की विधवा ने अठारह ईस्वी में छप्पनिया अकाल के दौरान अकाल रात कार्यों के तहत करवाया था सेठानी का जोड़ा का निर्माण। यहां पर चूरू में है सुराना हवेली। चूरू शहर में सुराना जी की प्रसिद्ध डबल हवेली स्थित है, जिसका निर्माण 1870 ईस्वी में करवाया गया था। इस हवेली में हवा महल भी बनवाया गया, जिसमें कुल एक सौ एक हजार एक सौ ग्यारह खिड़कियाँ एवं दरवाजे है दोस्तों। हवेली के बीच में बनाया गया हवा महल। इसके अलावा कन्हैयालाल बागला की हवेली है, चूरू में सन 1880 के अंदर उसका निर्माण करवाया गया था दोस्तों। यह था आपका चूरू जिला। चूरू से आगे बढ़ते हैं तो आता है हमारे जोधपुर जिला दोस्तों। देखिए, जोधपुर की स्थापना राव रणमल के पुत्र, जोधपुर की स्थापना राव रणमल के पुत्र शासक पुत्र राठौड़ शासक राव जोधा द्वारा सन चौदह सौ उनसाठ में की गई। राव जोधा ने चिड़ियाटुक पहाड़ी पर चौदह सौ उनसठ ईस्वी में मेहरानगढ़ दुर्ग यानी जोधपुर का जो दुर्ग है वो बनवाया और इसी के पास वर्तमान जोधपुर शहर बसाया एवं इसे अपनी राजधानी बनाया दोस्तों। अब देखिए जोधपुर में क्या क्या है उनके बारे में हम देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आ रहा है जसवंत थड़ा दोस्तों। ये 19वीं शताब्दी के अंत में निर्मित श्वेत संगमरमर का आकर्षक स्मारक है जो जसवंत सिंह द्वितीय को क्या किया गया है, समर्पित किया गया है। इसका निर्माण उनके उत्तराधिकारी सरदार सिंह ने करवाया था। जोधपुर के शासक सरदार सिंह ने जसवंत थड़ा का निर्माण करवाया। इसे राजस्थान का ताजमहल भी कहा जाता है। यह क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। आगे है मंडोर कस्बा दोस्तों, गुर्जर प्रतिहारों की राजधानी। इस स्थान का प्राचीन नाम मांडवपुर था और यह पुराने समय में मारवाड़ राज्य की राजधानी हुआ करता था दोस्तों। आगे आती है कायलाना झील, मीठे पानी झील। जैसलमेर रोड पर, जोधपुर से जैसलमेर की रोड निकलती है, उस पर कृत्रिम झील कायलाना एक सुंदर पिकनिक स्थल है दोस्तों। माचिया सफारी उद्यान है। जैसलमेर मार्ग पर कायलाना झील से लगभग एक किलोमीटर दूर पर माचिया सफारी उद्यान है, वो स्थापित है दोस्तों। इसके अलावा कायलाना झील हो गई तो एक झील और है बालसमंद झील दोस्तों। जोधपुर से लगभग पांच किलोमीटर की दूरी पर जोधपुर मंडोर रोड पर बालसमंद झील स्थित है। इसका निर्माण ग्यारह सौ उनसठ ईस्वी में मंडोर के एक जल स्रोत हेतु किया गया था बालसमंद झील का। ये बहुत एग्जामों में आई है, बालसमंद झील स्थित है। इसके अलावा यहाँ पर है खेजड़ी गांव, खेजड़ली गांव दोस्तों। यहाँ अमृता देवी विश्नोई के नेतृत्व में, कहां पर, खेजड़ली के अंदर 28 अगस्त 1730 ईस्वी को पेड़ू की रक्षा करते हुए तीन लोगों ने बलिदान दिया था और इस स्मृति में भाद्रपद शुक्ल दशमी को खेजड़ली गांव में विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला है वो बढ़ता है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर है अजीत भवन। ये महल देश का प्रथम हेरिटेज होटल बना था। अजीत भवन देश का पहला हेरिटेज होटल दोस्तों।
उमेद भवन दोस्तों, चित्तर पत्थर से निर्मित होने के कारण इसे चित्तर पैलेस भी, उमेद भवन है उसको चित्तर पैलेस भी कहा जाता है। महाराजा उमेद सिंह ने 1928 से 40 ईस्वी के मध्य अकाल रात कार्यों के दौरान इसका निर्माण करवाया, जहां पर आपको घड़ियों का संग्रहालय देखने को मिले जाएगा उमेद भवन में दोस्तों। इसके अलावा देखिए जोधपुर में है एक थंबा महल दोस्तों, ये मंडोर जोधपुर, ये मंडोर जोधपुर में महाराजा अजीत सिंह के शासनकाल में निर्मित तीन मंजिला महल है, जिसे प्रहरी मीनार के नाम से भी जाना। एक थंबा महल, प्रहरी मीनार, अजीत सिंह ने इसका निर्माण करवाया, तीन मंजिला है दोस्तों। इसके अलावा है सरदार कलोक टावर दोस्तों, लाल और पीले रंग के पत्थर से निर्मित इस सौ फीट ऊंचे घंटाघर की नींव तत्कालीन नरेश सरदार सिंह ने 11 मार्च 1910 ईस्वी को रखी थी। तो सरदार कलोक नाम से पता चल गया, सरदार कलोक यानी सरदार सिंह ने इसका निर्माण करवाया था दोस्तों। आगे महिला बाग का जालरा दोस्तों, जोधपुर शहर में गुलाब सागर के पास ये जालरा, गुलाब सागर कहां पर है? जोधपुर में, उसके पास है जालरा, महिला बाग का जालरा। सत्रह सौ छिहत्तर में महाराजा विजय सिंह की पासवान थी गुलाब राय के द्वारा जनहितार्थ में इसका करवाया गया था निर्माण। आगे आता है खेजड़ला दुर्ग, खेजड़ली जो खेजड़ली गांव है उसमें जोधपुर से पचासी किलोमीटर दूर खेजड़ला गांव में स्थित सत्रहवीं सदी के राजा हर्षवर्धन द्वारा बनवाया गया ये दुर्ग वर्तमान में एक होटल के रूप में संचालित किया जा रहा है दोस्तों। यह हो गया आपका जोधपुर जिला दोस्तों। अगला हमारा जिला आता है करौली जिला दोस्तों। देखिए करौली के बारे में, सत 19 जुलाई उन्नीस ईस्वी को सवाई माधोपुर से अलग होकर स्वतंत्र जिला राजस्थान का बत्तीसवां जिला बना था करौली। करौली के यदुवंश के शासन की स्थापना विजयपाल द्वारा 1040 ईस्वी में की गई थी। सन तेरह सौ अड़तालीस में यादव वंश के शासक अर्जुन अर्जुन पाल द्वारा भद्रावती नदी के किनारे करौली शहर कल्याणपुर, पुराना नाम कल्याणपुर बसाया गया। 1660 में यहाँ के शासक धर्मपाल द्वितीय ने करौली को अपनी राजधानी बनाया दोस्तों। यह है करौली का इतिहास। अब देखिए करौली में क्या क्या है। ऐसा माना जाता है कि गढ़मोरा, गढ़मोरा क्या है? ऐसा माना जाता है गढ़मोरा राजस्थान के प्राचीनतम गांव में से एक है, जो भगवान कृष्ण के शासनकाल से ही क्या है, विद्यमान। कौन सा? गढ़मोरा गांव करौली में है। जो उतीनगिरी दुर्ग यानी देवगिरी दुर्ग है वो करौली में है। देवगिरी दुर्ग करौली जिले के करणपुर गांव से खंडार यानी सवाई माधोपुर, खंडार सवाई माधोपुर के मध्य चंबल नदी के बीड़ू में यह करौली जिले के अंदर स्थित है करणपुर गांव में। उतगिरी दुर्ग या देवगिरी दुर्ग दोस्तों।
हसमुख विलास उद्यान है। इस उद्यान की स्थापना करौली के शासक हरबख्श पाल ने की थी। हर हसमुख विलास उद्यान की। ये करौली के प्रमुख स्थल हो गए। अगले ज़िले की ओर बढ़िया आता है कोटा जिला। सन 1631 में मुगल बादशाह शाहजहां ने इसे बूंदी रियासत से पृथक कर बूंदी के शासक राव रतन सिंह के पुत्र थे माधो सिंह को इसका शासन सौंपा था। किसको? कोटा का। तब से कोटा रियासत एक स्वतंत्र रियासत बनी। 25 मार्च 1948 ईस्वी को कोटा रियासत का राजस्थान संघ में विलय किया गया था राजस्थान एकीकरण के समय दोस्तों। अब देखिए कोटा के अंदर क्या क्या चीजें हैं। सबसे पहले कोटा बैराज है। कोटा बैराज राजस्थान राज्य में चंबल नदी पर निर्मित सबसे महत्वपूर्ण जल संग्रह स्थलों में से एक कोटा बैराज है दोस्तों। यहां पर है जगमंदिर महल। कोटा महाराव दुर्जनशाल सिंह की दुर्जनशाल सिंह जी की महारानी व उदयपुर की राजकुमारी ब्रज कंवर जी ब्रज कंवर जी ने इस कृत्रिम जल जलाशय किशोर सागर और जगमंदिर का निर्माण 1743 से 1745 के मध्य करवाया था। तो देखिए जलाशय किशोर सागर और है जगमंदिर दोस्तों। अबेड़ा महल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अबेड़ा महल का निर्माण अठारहवीं शताब्दी में कोटा के अंदर करवाया गया था दोस्तों। इसके अलावा है आलनिया। कोटा ज़िले में स्थित प्राचीन सभ्यता स्थल है ये, जहां से पांच हजार वर्ष पुराने गुहा चित्र मिले हैं दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आगे आता है हमारे खातौली। कोटा ज़िले की पीपलदा तहसील में स्थित गांव। कोटा ज़िले की पीपलदा जो तहसील है वहां पर है खातौली गांव, जहां 1518 ईस्वी में खातौली के युद्ध में मेवाड़ के महाराणा सांगा ने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को खातौली युद्ध में हराया था दोस्तों। इसके अलावा है अबली मिनी महल। इस महल का निर्माण 1648 से अट्ठावन ईस्वी के मध्य राव मुकुंद सिंह ने करवाया था, मुकुंद सिंह हाड़ा ने दोस्तों। भीम चोरी, ये गुप्तकालीन शिव मंदिर है और इस मंदिर में मंडप को भीम मंडप माना जाता है। ये मंदिर में जो स्थित है मंडप उसको भीम मंडप कहते हैं दोस्तों। तो ये थी आज की क्लास। अभी हमारे राजस्थान के प्रमुख नगर स्थल बचे हुए हैं, वो अगली क्लास के अंदर हम देखने वाले हैं। बाकी सबके साथियों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना, नीचे ऐप का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए Kuchaman online classes, play store पर सर्च कर लीजिए, ऐप वहाँ से डाउनलोड कीजिए। ऐप के स्टोर में आपको जाना है, वहाँ पर आपको REET मेंस राजस्थान जीके का फोल्डर मिलेगा, वो समय है उसको पढ़िए दोस्तों। नब्बे प्रतिशत आसपास आपको क्वेश्चन डीटो यहाँ से देने की मेरी गारंटी है दोस्तों। तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके बता दीजिए, वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।